चेहरे पे तिल होना खूबसूरती को बढ़ा देता है, लेकिन अगर इनकी संख्या कम हो, वहीं अगर आपके चेहरे पर अनगिनत तिल हो जाएं तो वही आपका चेहरा भद्दा और बदसूरत दिखने लगता है। पिगमेंटेशन के वजह से हमारे चेहरे पर काले भूरे रंग के दाग धब्बे निकल आते हैं। मैंने अपनी पिछली वीडियो में जाने क्यों होते हैं तिल में तिल निकलने के कारण बताए हैं। आज मैं अपनी इस वीडियो में आपको एक होम रेमेडी बताने वाली हूँ जिससे आपके चेहरे के जो तिल हैं उनसे आपको छुटकारा मिल जाएगा। Welcome back to my channel Ruchita beauty care में आप सबका स्वागत है। तो आइए जानते हैं कि क्या है वो होम रेमेडी। इस रेमेडी को बनाने के लिए आपको एक ऑरेंज लेना है जिसके ऊपर का भाग आपको कद्दूकस कर लेना है और फिर इसमें एक मुट्ठी हरा धनिया मिलाना है, कुछ पत्ते तुलसी के लेने हैं और दो चम्मच एलोवेरा जेल, आधा चम्मच चंदन पाउडर और बेसन मिलाकर इसमें गुलाब जल डालकर अच्छा सा पेस्ट तैयार कर लें। अब इस पेस्ट को अपने चेहरे पर लगा लें। इस पेस्ट का इस्तेमाल आपको हर रोज़ लगभग दो महीने तक के लिए ज़रूर करना है। इससे आपके चेहरे के जो तिल हैं वो धीरे धीरे ख़त्म होने लगेंगे। और साथ ही आपको एक और चीज़ ऐड करनी है अपने आहार में से फास्ट फूड को बिल्कुल ही बाय बाय कर दीजिए और हरी सब्जियों और रसदार फलों का सेवन करें। साथ ही खूब सारा पानी पीना है आपको, बॉडी आपकी हाइड्रेट रहनी चाहिए। और एक बात बहुत ज़रूरी है जो कि आपको हल्की फुल्की एक्सरसाइज या फिर वर्कआउट जो भी आप कर सकें वो आपको ज़रूर से करना चाहिए। तो ये थी हमारी आज की वीडियो। अगर पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें और चैनल पे अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thank you for watching.